अब दोनों की आज की एनरजीज लेकर देखते हैं कलेक्टिव लेवल पे आप दोनों की आज की एनरजीज कैसे रहने वाली है तो शुरू करते हैं गाइस लेके प्रभु का नाम हर हर महादीव जै हो शिव शक्ति जै हो रादे क्रिशना जै मेरे भाई हमेशा की तरह मेरे व्यूवर्स की एनरजी होगी राइट साइड में और आपके पर्सन की लेफ्ट साइड में अगर कोई व्यूवर सिंगल है तो वो इस साइड की एनरजी को फॉलो करेगा शुरू करते है तो यह है गाईस आपकी एनरजी और यह आपके पर्सन की आपकी तरफ पहला कार्ड वी हैव जस्टिस seven of wants nine of swords page of wants the judgment seven of swords overall energy five of pentacles overall energy अगर मैं देखू तो थोड़ी सी energy कुछ लोगों की disturb हो सकती है heaviness हो सकता है कही न कहीं आपको कुछ धोखे याद आ सकते हैं कुछ negative vibes आ सकती है आज का दिन थोड़ा सा trigger भी आपको मिल सकता है financial trigger या family से trigger बट यहाँ पर चोड़ी मोटी बहस होने की भी संभावना बनती है देखिए कल है ग्रहंड और ग्रहंड के पहले यह energy obvious है चीक है होती है normal है तो आपको थोड़ा सा balance बना कर चलना है क्यों क्योंकि energy जबी भी heavy होती है तो अगर आप meditation करते हैं आप chanting करते हैं universe पर believe करते हैं angels पर believe करते हैं साधना करते हैं तो यह energy आपके औरा से टकराती जरूर है बट आपको effect नहीं कर पाती आपका औरा बहुत powerful हो जाता है और जब आप lower vibration में होते हैं तो यह energy आपको बहुत badly trigger करती है रोना दोना परजिंग बहुत सारे जो energy है उसे absorb कर लेते हैं जो new moon full moon की energies होती हैं तो जब आप उसे absorb कर लेते हैं तो वो energy 15 से 20 दिन तक badly effect करती हैं अगर आप बहुत positive energy में हैं और positivity को attract कर रहे हैं तो वो energy आपको transform कर देगी, ascend कर देगी higher dimensions की तरफ लेकिन अगर आप lower vibration में हैं और आप negativity को attract कर रहे हैं तो यहाँ पर होगा loss, किसी तरह का loss, financial loss, career के अलावा love life या married life में destruction, इस तरह की energy असर कर सकती है तो सतर कर रहेगा इसके अलावा देखिए major arcana काफी सारे आए हैं, we have two major arcana that is justice and judgment तो आज के दिन पहली बात तो कोई निर्ने मत लीजेगा, अगर आप कोई निर्ने लेने की सोच रहे हैं, किसी भी कार्य को लेकर, वैसे मैं आपको बता दूँ कि कल मैंने चंद्रग्रहन पे राशी और लगन के recording videos अपलोड कर दी हैं, अगर आपने नहीं देखी हैं, पर काम कर सकें, ठीक है, साथी साथ यहां कोई निर्ने लेने से बचना है आपको, अभी इसी वक्त मैं बता रही हूँ, कल तो खेर मैं energy reading करूंगी ही, बट अभी भी यहां पर vibes ऐसी हैं, जैसे आप गुसे में कोई निर्ने ले सकते हैं, या judgmental होकर कुछ बोल सकते हैं किसी को, तो ऐसी situation से बचना है, कुछ न कुछ challenging situations आपके सामने आ सकती हैं, जिससे आपको बहुत peacefully निकलना है बाहर, react या respond नहीं करियेगा, then we have justice energy, यहां पर कुछ लोगों के साथ म्याय होगा, fair decision यहां पर जो भी आप deserve करते हैं, वो आपके साथ होने वाला है, यहां पर सामने स आपकी तरफ justice आता हुआ नजर आ रहा है, justice in the sense we have justice with seven of wands, तो अगर आप अपने relationship को लेकर बहुत जादा protective हो, defensive हो, आप अपने relationship को protect करने की energy में हो, दुश्मनों से, enemies से, धोखे बाज लोगों से, manipulative लोगों से, तो यहां पर आप उसमें successful होगे, यह vibes हैं, खुद के लिए अपने लिए, swim के लिए, इसके अलावा, अपने relationship के लिए, अगर आप stand लेने की सोच रहे हो, तो बिंदास लोग कोई दिक्कत नहीं है, इसके अलावा, कुछ लोगों को messages या calls receive हो चुके हैं, यहां पर बहुत romantic conversations हो सकती हैं, एक दूसरे के साथ बाहर जाना हो सकता है, मु अगर बैडली trigger होगी, आपकी life में जो भी negative लोगों से आप मुलाकात किये हैं, जिन जिन लोगों ने आपको तकलीफ दी है, उन सब बातों को सोच सोच कर, सोच सोच कर रोना आ सकता है, जैसे ही आप अकेले कमरे में जाएंगे, साए दिन में, चाह रात में, आंखों से आस कुछ लोगों को कोई भड़का सकता है, आप पे कोई blame लग सकता है, या suddenly आपका कोई सामान, important सामान चोरी हो सकता है, इस चीज़ का ध्यान रखें, because collective energy we have seven of swords, so यह आपकी energy है guys, देखते हैं आपके person की energy, आपकी person की energy में पहला card है, king of wands, okay, queen of swords, the chariot, 8 of wands, happily confirm कर रही हूँ यहाँ पर, बहुत खुशी से कि बहुत सारे लोगों के person return आ चुके हैं या आने वाले हैं, claim करें इस energy को फड़ा फट से, messages आने वाले हैं guys, यहाँ पर बहुत सबर किया आपने और बहुत सबर किया आपके person ने, यहाँ पर separation end होने वाला है, आपकी त 5 of swords की energy है, इनका आज का दिन थोड़ा सा aggressive हो सकता है, थोड़ा गुसा आ सकता है इनको, और यह भी मैं बता दूँ क्योंकि यह चंदर ग्रहन होगा, तो अभी से energy ऐसी होगी, जैसे आपके person की energy में emotions बढ़ेंगे, emotional energy बढ़ेंगी, तो यह emotions में आके decision लेंगे, ना कि दिमा जाएगी यहाँ, तावर तोड वार, वार वाली situation, वार वाली situation से याद आया, मैंने पिछले unexpected में कहा था, soul loss की energy है, और आपने, बहुत सारे लोगों ने मुझे बताया, क्योंकि मैं खुद news देखती नहीं हूँ, तो बहुत सारे लोगों ने बताया कि Russia में, Moscow में, soul loss हुआ है, massive destruction हुआ है, और डेर सो करिब लोगों की death हो गई है, approximately, बाकि accurate counting तो मुझे नहीं पता है, तो soul loss का जबी भी कार्ड आया है, unexpected में, कुछ न कुछ heavy news ही मिली है, और मैंने कहा था, East दिशा से related, तो Eastern Europe, Russia में है, Russia, Eastern Europe में है, तो यहाँ पर East दिशा से ही related ये खबर आ गई है सो भगवान उनकी आत्मा को शांती दे, क्या हुआ क्यों हुआ अभी मुझे पूरी news नहीं पता है, बट मुझे काफी लोग सुबह से messages कर रहे हैं, कल भी messages किये थे, सो war वाली situation से मुझे याद आ गया, anyways, यहाँ पर भी देखिए destructive energy है, आपके person की energy में we have got tower, तो यहाँ पर पर रहेगा, चोड़ी चोड़ी बातों पर जगड़ा हो सकता है, तो सतर्क रहें, पता चला बातें romantically शुरू होई और खतम हो गई यहाँ tower moment पर, ऐसा नहीं होना चाहिए, जो no contact में है, उनको क्या tower moment आएगा, वो तो already tower moment में है, तो उनका यहाँ good news ही है, यहाँ aid of wands की energy ह यहाँ पर बातचीत हो सकती है, आपके लिए obsessed हो सकते हैं, आपके person आपसे मिलना चाहें, बात करना चाहें, देखना चाहें, यह वाली vibes है, then we have king of wands, आप में से बहुत सारे viewers ऐसे हैं, जिनके person आज खुद पर बहुत जादा focus करेंगे, अगर male हैं तो जिम में जा सकते हैं, walk कर सकते हैं, jogging कर सकते हैं, अपने शरीर को सुधारनी की कोशिश कर सकते हैं, diet follow कर सकते हैं, अपने looks पर बहुत जादा काम कर सकते हैं, hair color and all, इसके अलावा अगर female हैं तो बहुत जादा खर्चा खुद पर कर सकती हैं, आज का दिन इनका खर्चीला हो सकता है, प्लस यह को मेरे person की तरफ इतने सारे लोग देख रहे हैं, लिख रहे हैं, तो यह थोड़ा सा एक attract करने वाली vibes है, दूसरों को attract करने की energy में है, यहाँ पर यह भी नजर आ रहा है कि आप में से कुछ लोगों के person का आज किसी महिला से कोई जगड़ा हो सकता है, यह महिला especially mature energy में नजर हो सकती है, इस तरह की vibes है, इसके अलावा इंतजार कर रहे हैं, वापस आने की vibes हैं, बहुत सारे लोगों के person आपकी तरफ return आ सकते हैं, messages कर सकते हैं, contact कर सकते हैं, long drive पे जाने की vibes हैं, जो लोग contact में हैं, खुश हो जाएए, यहाँ बहुत सारे viewers ऐसे हैं, जिनकी मुलकात होगी, कहीं न कहीं आप साथ में drive पर भी जा सकते हैं, आज की energy मिलते हैं इसके बाद, बड़ी reading में, till then take care, bye bye